लॉक्डाउन के समय एकॉमर्स कंपनियों के व्यवसाय में हुई उलेकनी वृद्धी और लॉक्डाउन के बाद भारती एकॉनमी के पुश बैक के साथ पैकेजिंग इंडस्ट्री ने अच्छी ग्रोथ रेट प्रदर्शित की है। इस प्रकार की गत्तों को रिसाइकल करने के आविश्यक्ता नहीं होती और स्थानी मुनिसिपल बोट की द्वारा ही ये काम कर दिया जाता है। यदि आप मशीन की साहिता से इस प्रकार की गत्ते बनाने का काम शिरू करना चाहते हैं तो आपको स्थानी मुनिसिपल अथोरिटी के द्वारा एवन पॉलिशन कंट्रोल बोट के द्वारा एक पॉलिशन सर्टिफिकेट लेना होगा। कैसे चुड़े फैक्ट्री की लोकेशन? इस विवसाय में सफलता पाने के लिए ये एक सबसे महत्वपूर्ण कदम है। आपको अपनी फैक्ट्री की लोकेशन उसी स्थान पर बनानी है जिस स्थान को आपने अपने टारगेट कस्टमर बेस के रूप में चुना है। इसे पहले आप प्रॉपर रिसर्च करने और ऐसी स्थान पर फैक्ट्री भी बनाएं जो रोट कनेक्टिविटी और ट्रांस्पोर्टेशन की अच्छी सुविदा उपलब्ध हो। साथ ही आपके यहाँ पूरे दिन इलेक्रिसिटी सप्लाइ होना भी आवश्चक है। समय पर इलेक्रिसिटी ना आने की वज़े से आपकी मशीन ने अपनी क्षमता के अनुसार प्रॉडक्शन नहीं कर पाएंगी, जो कि आपके लिए घाटे का सौधा है। कैसे तै करें बॉक्स का साइज। आपकी फैक्टरी में बनने वाले बॉक्स के साइज आपकी डिस्टिबूटर और ग्राकों की डिमांड पने पर करेंगे। ऐसी मशीन खरीदें जिससे सभी प्रकार के लेयर वाले बॉक्स बनाया जा सकते हों चाहे वो आपको मेहंगी ही मिले। कितनी जगा की अवशक्ता होगी और किस तरह की फैक्टरी की सहायता से कितना करपाएंगे उत्मादत। मशीनों की सहायता से स्थापित किये गए आटोमेटिक प्लांट के लिए आपको कम से कम 7,000 स्क्वेर फीट एरिया क्या वशक्ता होगी और यदि आप इसे बड़े स्थर पर शुरू करना चाहते हैं तो आपको लगबग 25,000 स्क्वेर फीट के एरिया क्या वशक्ता फ्ल आटोमेटिक प्लांट में डिवाइड किया जाता है। आप अपने प्लांट में लगने वाली मशीन के आधार पर एक दिन में 4-5 टन गत्त्य का उतपादन कर सकते हैं। और यदि आपके पास फुल आटोमेटिक प्लांट है तो आप आसानी से दिन में 20-40 टन गत्ते निर्मित कर सकते हैं किस तरह की डिस्ट्रिबूटर मार्केट में बेच पाएंगे आपके द्वारा तयार किये गए गत्ते के बॉक्स वैसे तो लगबख सभी प्रकार के बिजनस सेक्टर में इनका इस्तेवाल किया जाता है परन्तु मुख्यताय फॉर्मसिटिकल सॉप इस प्रकार के बॉक्स बेचे जा सकते हैं क्या आपको पता है इस प्रकार तयार किये गए गए 80% से अधिक बॉक्स वर्तमान में इकमर्स कंपनी के द्वारा इस्तेमाल में लाए जा रहे हैं कौन सी मशीने होंगी आवशक्ता इस व्यवसाय को शुरू करने के लिए आपको 4-5 मशीनों के आवशक्ता होगी और इन्हें लगाने के लिए भी आपको बड़ा स्पेस चाहिए फेस पेपर गत्ता मशीन, बोर्ड कटर मशीन, शीट पेस्टिंग मशीन, शीट प्रेसिंग मशीन, रोटरी कटिंग मशीन, सेंट्रिक प्लेट मशीन, स्टिचिंग मशीन इस प्रकार के मशीनों को खरीदने के लिए आप किसी भी offline industries, distributors से संपर्क कर सकते हैं या फिर online माध करीदने के लिए India Mart और Trade India जैसी website पर विजिट कर सकते हैं कौन से कच्चे माल की होगी आवशकता? मुख्यता आपको craft paper की जरूरत होगी इसके अलावा yellow straw board, glue, stitching wire और packing करने के लिए पैकेट जैसे कच्चे माल की जरूरत होगी गत्य के box बनाने की पूरी प्रक्रियाद Step 1. या तो आप market से सीधे craft paper खरीद ले या फिर लकड़ी की सहायता से craft machine की मदद लेकर लकड़ी का गुदा बनाकर craft making machine की सहायता से भी craft बना सकते हैं Step 2. इस प्रकार तयार craft को face paper machine में डालना होता है जहां इनकी size मोटी और कठोर हो जाती है Step 3. इस मोटी craft paper को board cutter और sheet pasting machine की सहायता से अलग-लग size के अनुसार काटा जाता है Step 4. इन काटेगे गत्तों की stitching machine की सहायता से सिलाई की जाती है इस प्रकार बनकर तयार हुए गत्ते packing machine की सहायता से बड़े packet में pack करके market में बेचे जाते हैं कैसे करें marketing इस तरह के विवसाय में online marketing पर जादा focus करें क्योंकि online की तुलना में ये सस्ती भी होती है साथ ही आप e-commerce website पर अपने सामान बेचने वाले retail shop owner से भी online ही संपर्क बना सकते हैं इसके लावा भारत के अलग-लग शेत्रों में लगने वाले trade fair और business expo में भी हिस्सा ले और वहाँ पर अलग-लग विपारियों के द्वारा अपनाई जाने वाली marketing strategy पर अच्छी तरह से focus कर आप भी उसी तरह की strategy अपना सकते हैं ओकी credit, business ओकी है